हेलो सुट्ट्स लॉगरित्मिक डिफ्रेंशेशन हम कर रहे थे टॉपिक लास एक्षर में तो उसके वेसिज पर हमारा यह आज सेकिंड लक्ट है तो लेट्स इसकास वेट्ट को लेटेट्ट टुग डिफ्रेंशेशन तो यह दिखे हमारे पास यह ते कोशन भी हो सकते हैं तो अब किस क्वेशन को स्टार्ट करेंगे, तो लेट करेंगे y, it is as y, x-1, x-2, x-3, x-4, x-5, तो क्या इसको यह power as square root power है, क्या मैं इसको 1 by 2 power लिख सकता हूँ, तो हाँ लिख सकता हूँ, तो अब करेंगे taking log on both sides, तो taking log on both sides, तो what we will get log y is equal to log of x minus 1, x minus 2 x minus 3, x minus 4 x minus 5 whole power 1 by 2 तो यहां पे formula क्या लगेगा आपको बता है log properties log of x ती power है अगर हम log of x power n तो n log x होता है तो क्या होता है n log x तो हम उसी procedure से लेंगे तो क्या अगर है log y is equals to यह n आगया हमारा लगे तो यह आगर log x minus 1 x minus 2 upon x minus 3 x minus 4 x minus 5 तो यहां पे उन क्या करेंगे यह तो हमारी property log m upon n is equals log m minus log n यह न चक कर लो यह प्रॉट्परी यूज करूँगा यहां पे लगाँगो log m minus log n तो क्या रहेगा log y is equals to 1 by 2 तो मेरे पास बंदेगा log m m क्या हमारी पास यह तीक है चक कर लो 1 by 2 log तो यह हमारी पास बंदेगा अगर मैं इस bracket की बजाए ऐसे use कर लो हूँ x minus 1 x minus 2 अब लोग यह m है और यह है log m upon n लोग m over m is equals to log m minus log तो minus log यह सारा है तो यह बनेगा मेरे पास ठीक है चक कर लो यह बनेगा तो अब देखो 1 by 2 अब यह क्या log m m multiplied है तो अब यह लगड़ाए log m तो क्या log m plus log m तो यह लगाए तो यहां पे log m n p लगदा लो तो log m plus log n plus log b तो ऐसे करके हम ऐसा फॉर्मले को लिख देगे ठीक है तो अब क्या लिखें गया हूँ क्या लगड़ा लोग m यह लोग m अन्य पी क्यूँ कुछ भी हो तो लोग मल्टिप्रिकेशन फॉर्मला है लोग m multiply n लोग m plus log n ठीक है तो लोग m plus log n अब मैंस लगाऊ वागा ठीक है तो इससे नेक्स्ट वाला सब क्या होगा देखो यह लोग m यह m, n, p तो क्या लोग m plus log n plus log p तो बार माइनस लगा है तो एक बर मैंसे लिख देता हूँ ठीक है अब यह लोग m plus log n plus log p तो यह आगे यहाँ भी मैं रेकट यह लोगा ठीक है तो उससे नेक्स log y is equal to 1 by 2 तो अब यह लिखो माइनस log x minus 3 minus log x minus 4 minus log x minus 5 तो यह बन गया में पास चेक कर लो ठीक है तो अब ने गया गया भी पहले तो y को लिखा इन दा form of जैसे हमने लिखना था 1 by 2 लिख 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 तो log of x की पावर n का फॉर्मला है n आगया आगया पावर आगया बन गया productive बन गया 1 by 2 log तो अब log x minus n का फॉर्मल लिख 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 फिर log x minus n का फॉर्मल लिखादी है तो यह मैं यहां से रुखता हूँ तो इससे नेक्स्ट वोला स्टेप क्या रहेगा देखो डिफ्रेंशीट बोस साइट इस रिस्पेक्ट एक्स तो क्या कोई गैट तो क्या में लिगा मेरे को यह आ गया यह वाए डीवाइ अपांद गीए अगर अगर माने पास रहे से फंक्चन हो u plus v plus w plus चलो कुछ भी लिख लो z लिख लो ठीक है तो जब हम differentiate कर लेंगे तो क्या हैगा d by dx तो हर एक का differentiate इसका लग इसका लग इसका लग इसका लग ऐसे होगा तो इसी चीज़ को हम यहाँ पे use करेंगे अब लॉग x-1 log x-1 का derivative किया है देको 1 upon x-1 और x-1 का derivative यहाँ यहाँ पे log x-1 और x-1 का derivative क्या गया डेरिविटी फाइंट वोड करूंगा x-1 का क्या आएगा देखो यहां पर अगर मैं लिख दूंगा यहीं लिखोंगा तो इसका derivative क्या गया गया x-1 क्या गया गया और minus 1 का 0 क्योंकि यह constant है तो यह मैं directly यहीं लिख दूंगा this is 1 अब 1 अपॉन x-2 क्यों log x-2 का derivative तो x-2 का derivative कितना आगया 1 ना गया क्योंकि x का derivative 1 ना गया और 2 का 0 अगया अब इससे next log x-3 का 1 upon x-3 तो similar इसका भी वानना गया next 1 upon x-4 इसका भी वानना गया next 1 upon x-5 और इसका भी वानना गया check कर दो यहां भी derivative दिस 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 और जो हमारे पास positive negative जो भी sign है वो हमने consider कि एने ठीक है तो check कर दो यह वालस को ठीक है तो यह हमारा गया तो इससे next वालस्टप क्या है तो इससे next वालस्टप यह जो मारा बन अपन वाय है यहां पर आगे तो यह दिवाइड़ वागा यहां में मल्टिप्लाई हो रहे हिदर आगे तो यह बढ़िए बान अपन x-1-1-1-1-2-1-3-1-1-4-1-5 तो dy by dx हमारा क्या बन गया बान अपन वालस्टप दो तु यह रही है यह दो यह वाइड़ किया था तो यहीं कर दो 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 तो बाकि हमारा x-1, x-2, x-3, x-4, x-1, this is answer, यह हमारा answer, तो this is required question answer, तो ऐसे है मारे पास जोगी question होगे हम एस तो discuss करते हैं, तो let's discuss another question, upon logarithmic differentiation, तो यह मैं रख कर रहा हूँ, तो देखो ऐसा ही question हो सकते हैं, तो अगर ऐसे हो question देखो, क्या लिखा हो कि y है, वोगा log x-2, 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 x- का करूंगा, taking log on both sides, तो क्या लिखा है, log y, तो log, this, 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 तो यहां पर log m n का फर्म, log m plus log n, log m plus log m, plus log n, तो यहां पर log m, तो पहले 2 आगे आजाएगा, 3 आगे आजाएगा, तो हम ऐसा कोशन ऐसा करें, तो next, इसे next, क्या आगा, differentially both sides with respect to us, तो as you all are very much intelligent students, तो आप इस को सौल अपने याप कर सकते हैं, तो यहां रगर है, तो we discuss another question, है, तो question हमारे पास, check करते हैं, next question हमारे पास देगा है, क्या है, find dy by dx, when x power y plus y power x equals to a power b, तो हमें क्या लट करने को बोला, तो ऐसे questions को मैं कैसे start करूँगा, तो हमारे पास जो क्या बन है, क्या बन, x power y plus y power x equals to a power b, तो a, b तो हमारे पास constant होते हैं, और x, y जहां variable होते हैं, ठीक है, तो यहां पे हम, इन दोनों को, आप देखो, x की power y, और y की power x, दोनों variable की बार बहली बना है, तो logarithmet differentiation यह अपला होगी, बट इससे बहले मैं इसको क्या लट करनूँगा, ऐसे क्या लट करनूँगा, u equals equals to x power y, और v equals to y power x, तो ऐसे लट करनूगा, तो हमारे पास, जो मारा a function बन गया, क्या आगा, u plus v equals to a power b, यही बन गया, u plus v equals to a power b, differential करूँगा, तो क्या अड़ एगा, du by dx plus dv by dx equals to 0, क्योंगे देखो, u का differential with respect to x किया, v का differential with respect to x किया, तो यह तो constant थे, तो constant का differential किया, तो क्या आगा, 0, constant का differential किया, तो किया आगा, 0, तो अगर यहाँ पर लिखना है, तो लिखो, लिखना, 0, जूर यह differentiate with respect to x, ठीक है, तो यह हमारे बात होगे, तो अब यह हमारी होगी, equation number बाल, ठीक है, अगर इसको equation number 1 माल लो, तो भी अच्छा है, ठीक है, नहीं मालना, तो भी अच्छा है, कोई बात नहीं है, ठीक है, तो अब हम करेंगे क्या, अगर हमने equation number 1 माल लिया है, तो मुझे क्या आगा, अगर दोड़कर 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 अब यू कैना, log u is equal to log of x to power y, तो log u is good, यह y आ गया जाएगा, ठीक है, तो अब differentiate both sides with respect to x, तो क्या अगर 1 upon u, du by dx equals to, अब यह दोनों ही variable है, और अब u into e का formula लगेगा, तो क्या आएगा, देखो, y log x का कितना आगया, अब देखो, इसको छोड़ जाए, इसकी differentiation, अब इसको छोड़ दूँ है, इसकी differentiation, log x, तो y की differentiation, dy by dx नापी, चक कर दो, तो इससे next हमारे पास क्या बन गया, देखो, du by dx, अगर मैं इसकी value भी find और करनो, तो u हमारा चोड़ दिवाइड हो रहा है, तो उदर जाके क्या हो जाएगा, multiply हो जाएगा, तो हम multiply कर लेंगे, तो यह क्या है, u, देखो, y upon x, plus log x, dy by, चल्क कर लो, ठीक है, अब u क्या है, x की power y, y, you can, x की power, तो मैं यह बिल कर लो, x की power y, y upon x, plus log x, dy by x, अब यह x की power y, multiply हो रहा है, अब देखो, x की power y, और y upon x, plus x की power y, log x, dy by, अब चल्क करो, यह x की power y हो, यह x की power 1, अब नीचे है, यह उपर आगे, क्या जाएगी, minus 1 हो जाएगी, अब चल्क कर लो, अगर मैं इसको लिख रहू हो, y x की power minus, अब यह दोनों combine हो, यह भी x की power, यह भी x की power, तो क्या आगया, x की power y minus 1, और साथ में की आगया y, एक्स की power y minus 1, dy by x, ठीक है, तो यह value बने गई, तो इसको मैं इक्विशन अगर गूलेट कर सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि du by dx तो आगया, अब बीक है, also, v equals to y power x, taking log on both sides, तो log v equals to log y power x, log v equals to x, log y, here and x, x आगया आगया, अब differentiate both sides with respect to x, x, तो क्या लेगा, 1 upon v, dv by dx, तो यहाँ पे क्या, you will do v, x, log y का कितना आगया, 1 upon y, और dy by dx, प्लस, अब log y छोड़ दो, और x का 1 आगया, with respect to x का रहे हैं, तो dv by dx, तो यह भी इदर आखे, multiplied होगया, अब क्या आगया, x upon y, dv by dx, प्लस, अब वी क्या है, y पावर x, तो अब dv by dx, यह y पावर x, multiplied by x पावर, x और y की पावर बांदी नीची ओपर आके क्या होगी, minus 1, dy by x plus, y पावर x, log y, चेक कर लो, अभी तक मैंने यह किया, सारा का सारा प्रसेजर, पहले, u, taking log on both sides, by differentiating, dv by dx निकाल लिया, फिर b, taking log on both sides, differentiating with respect to x, अब dv by dx निकाल लिया, तो यह मेरे पास क्या है, dv by dx, अब इसकी value, मैं यह रब कर रहा हूँ, मुझे fine note करने, dv by dx मैं statement रब कर रहा हूँ, ठीक है, और आप pause करके वीडियो, वो इसको note अंगर सकते हूँ, अब देखो, क्या आगे गयाना है, अब देखो, dv by dx कितना आगया है, xy की पाबर x minus 1, ठीक है, dy by dx, प्लस y पाबर x, log y, यह आगी, dv by dx आगी, अब, जो हमारी values आई है, वो हम equation number 1 में put कर देगे, अब यह equation number 2 में, du by dx था, equation number 3 में, dv by dx, तो put the value 2 and 3 in 1, तो हमारी equation 1 यह थी, यहां में value put कर देगे, तो du by dx कि बढ़ाए गया है, यह value, यह आगया, x की पाबर y minus 1, और साथ में यह प्लस x की पाबर y, log x, dy by, plus dv by dx, equation number 3 से, x by की पाबर x minus 1, dy by dx, plus y power x, log y equals to 0, तो यह मैं रब कर रहा हूँ, तो यह equation number 1 में हमने, तो मुझे निकालना गया है, dy by dx, तो मैं dy by dx की time select कर लूँगा, और बाकि अलग कर लूँगा, अब देखो, यह जो हमारे पास values बनी थी, तो मैं एक side पे लिए जाए, तो क्या आगा मेरे पास देखो, अगर मैं dy by dx की अलग कर लूँगा, अब यह dy by dx इन दोनों में है, तो इन दोनों में से dy by dx कोमा निकाल लूँग, तो मेरे पास बचे का क्या है, dy by dx कोमा निकाल यह तो क्या आगा है, x पावर y log x plus x y की पावर x minus 1, यह आगा है, दोनों में से कोमा निकाला dy by y, इन दुनों मेसिक, सिर फिन दुनों मेसिक तो x पार रोड लॉलॉ log x प्लस x बाइंपवर x minus 1 एक पोस टो यह ही इधर चला गया और यह भी ही इधर चला गया मैनिस x पाकर y minus 1 बाइश चक कर तो यह भी इधर चला गया यह भी positive था negative हो गया यह positive था negative हो गया तो अब क्या है dy by dx equals to minus मैं comma निकाल हूं यहां से अगर मैं comma निकाल हूं तो यह कहा हो जाए y power x log y plus x power y minus 1 y upon अब देखो यहां से minus comma निकाल हूं अब यह dy by dx से यह multiplied हो नीम्छे जाने क्या अब आगे डिवाय तो यह हमारा dy by dx तो which is required answer so we can solve these type of questions according to the this method ठीक है तो I hope कि यह आपको अच्छे से अंडरस्टेंडिबल हो तो इससे नेक्स लेक्टर में हम ट्रिग्नोमेटिक जो functions होंगे उनको logarithmic differentiation के base पर कैसे solve करना है हम उसके बारे में discuss करेंगे ठीक है और थैंक्स पर वाचिंग करेंगे जांगे